पूर्व शिक्षा मंत्री geeta bhukkal ने Jhajar के ग्वालीशन के सरकारी स्कूल का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि विधानसभा सत्र में स्कूली बच्चों के अनसेफ होने का मुद्दा उठेगा। सरकारी स्कूल की बिल्डिंग जर्जर होने के चलते बच्चे खुले आसमान के नीचे पढ़ने को मजबूर हैं। इस मसले की गूंज 2 अगस्त से शुरू हो रहे विधानसभा सत्र में सुनाई देगी। वहीं हरियाणा के कई जिलों में हुए छात्रवृत्ति घोटालों पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि कई अभिभावकों ने इस बारे में उन्हें शिकायत की है कि उन्हें पात्र होने के बावजूद भी छात्रवृत्ति नहीं मिली, इसकी भी न्यायिक जांच होनी चाहिए।
आज ग्वालीसन स्कूल में यहाँ पर आए। यहाँ की जो बिल्डिंग है वो पूरी तरह से आज से 1.5 साल पहले जो है काफ़ी सारे बिल्डिंग के कमरे जो है वो डेमोलिश हो चुके थे। 50-60 साल पुरानी ये बिल्डिंग है। सबसे बड़ी बात जो है बच्चे और जो टीचर्स हैं वो बिल्कुल अनसेफ हैं यहाँ पर। और जब ये स्कूल की बिल्डिंग गिरी थी तब भी हमने इस मामले को काफ़ी ज़्यादा टेकअप किया था। अब विभाग कह रहा है कि हमने पैसे सैंक्शन किए हैं, लेकिन आज तक टेंडर नहीं हुए। बच्चे जो हैं खुले आसमान के नीचे बैठ रहे हैं, बारिश होती है तो उनकी छुट्टी हो जाती है। इसका समाधान जो है आने वाला 2 तारीख का जो हमारा विधानसभा का सत्र है जहां उसमें इस मामले को उठाएंगे। देखिए, जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप है या अम्बेडकर मेधावी छात्र योजना थी, या मैंने अम्बेडकर मेधावी छात्र योजना का इस बार विधानसभा में भी प्रश्न लगाया है कि क्या क्राइटेरिया कर दिया, और बहुत सारे पेरेंट्स कह रहे हैं कि उनके बच्चों को जो है ये छात्रवृत्ति मिल नहीं रही है।
तो उस बारे में क्या?
एक तो छात्रवृत्ति मिल नहीं रही है और ऊपर से करोड़ों रुपए के घोटाले उजागर हो रहे हैं। तो इसमें पूरी तरह से जांच होनी चाहिए और दोषियों के खिलाफ जो है कार्रवाई होनी चाहिए।